कहना अतिशयोक्ति नहीं होगा कि वो गांधी राज परिवार के मुकुटमणि हैं। गांधी परिवार का जो मुकुट है, उनमें जो सर्वोच्च चमकता हुआ मणि है वो mani shankar aiyar जी है। तो स्वाभाविक रूप से अगर कोई आत्मकथा mani shankar aiyar जी की लिखी गई है और कोई स्टेटमेंट mani shankar aiyar जी देते हैं, तो वो केवल mani shankar aiyar जी का स्टेटमेंट है या उन्हीं के भाव हैं, ऐसा नहीं है। जिह्वा mani shankar aiyar की है, विचार गांधी परिवार के। One should be extremely clear, whatever Mani Shankar Aiyar ji writes, speaks and projects, the pen and the tongue may be of Mani Shankar Aiyar, but the ideas and the objectives are the Gandhi family. He represents the Gandhi family as none other. बंधुगण, जब भी ये चुनाव आते हैं, चुनाव से ठीक पहले गांधी परिवार अपने एक प्रॉक्सी mani shankar aiyar के माध्यम से कुछ स्टेटमेंट्स रखवाते हैं और ये जो मुकुटमणि है वो चमकता है। दो हज़ार चौदह से पहले याद करिए, ये वही mani shankar aiyar है जिन्होंने नाक भौं सिकोड़ करके नरेंद्र मोदी जी की तरफ देखते हुए कहा था कि नरेंद्र मोदी जी देश के प्रधानमंत्री कभी भी नहीं बन सकता, बन सकते भी नहीं बोला, बन सकता, मोदी कभी भी देश का प्रधानमंत्री नहीं बन सकता। ज्यादा से ज्यादा अगर वो चाहे तो आके जो प्लेनरी सेशन और जो कांग्रेस का सम्मेलन हो रहा है दिल्ली में, उसके बाहर टेंट लगा करके चाय बेचने का काम करे। नतीजा आप सबको पता है, देश की जनता ने नरेंद्र मोदी जी को, भारतीय जनता पार्टी और एनडीए को थंपिंग मेजॉरिटी के साथ सरकार बनाया। दो हज़ार उन्नीस के चुनाव से पहले गांधी परिवार के मुकुटमणि mani shankar aiyar, उन्होंने फिर से कहा था और उस बार pakistan में जाकर कहा था कि मोदी को हराना होगा, मोदी को हराना होगा, मोदी को हटाना होगा। ये वही mani shankar aiyar है जिन्होंने दो हज़ार उन्नीस के चुनाव से पहले घोषणा की थी और जिस प्रकार के भाषा का प्रयोग किया था और कहा था कि नरेंद्र मोदी एक नीच आदमी है। देश के तमाम लोग आश्चर्यचकित रह गए थे कि आखिर गांधी परिवार के सबसे नजदीकी व्यक्ति इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग प्रधानमंत्री के लिए कैसे कर सकते हैं। उसका भी नतीजा आपने देखा था। लोगों ने इस प्रकार के घमंड से भरे स्टेटमेंट्स और इस प्रकार घमंड से भरे नेताओं का हश्र क्या किया।
दो हज़ार चौबीस का चुनाव आ रहा है, मुकुटमणि फिर से चमके। इस बार बोला ही नहीं, किताब भी लिख डाला है और एक विषय पे नहीं अनेक विषयों पे बोला है। मुख्यतः थ्री पीज, पी वन परिवारवाद, पी टू पक्षपात, हिंदुओं के खिलाफ पक्षपात, और पी थ्री जिसके लिए घमंडिया के सारे नेताओं में होड़ लगी हुई है और लगेगी भी, pakistan. परिवारवाद, पक्षपात और pakistan, इन तीनों विषयों पर, और ये तीन विषय, ये जो घमंडिया अलायंस है, ये तीन विषय इस घमंडिया अलायंस के सबसे फेवरेट विषय हैं। उस पर mani shankar aiyar जी ने थीसिस प्रस्तुत किया है और अलायंस के जो the soul of the alliance has been presented by Mani Shankar Aiyar in the written format. जो अलायंस का आत्मा है उसे आत्मकथा के रूप में mani shankar aiyar ने रखा है। परिवारवाद, आप देखिए, परिवारवाद को लेकर पीवी narasimha rao जो कांग्रेस के ही प्रधानमंत्री रहे, उनके लिए जिस प्रकार के शब्दों का प्रयोग किया गया है, यह स्पष्ट रूप से दिखाता है कि गांधी परिवार के प्रवक्ता, गांधी परिवार से बाहर कोई और व्यक्ति देश का प्रधानमंत्री बन जाए, चाहे वो कांग्रेसी ही क्यों ना हो, इस विषय को सह नहीं सकते, कदाचित सह नहीं सकते हैं। और मैं याद दिला दूं, पीवी narasimha rao जी वो व्यक्ति थे जो थे कांग्रेस के मगर गांधी परिवार के नहीं थे, और गांधी परिवार से बाहर कांग्रेस के वो प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने पांच वर्ष के कालखंड को बतौर प्रधानमंत्री पहली बार पूरा किया बगैर गांधी परिवार के होते हुए। यह गांधी परिवार कभी सह नहीं सकती थी, इसलिए mani shankar aiyar द्वारा बुलवाया गया कि पीवी narasimha rao ये तो भारतीय जनता पार्टी के, ये तो कांग्रेस के ही नहीं है। आप समझिए, जब सोनिया गांधी जी ने पीवी narasimha rao के मृत शरीर को कांग्रेस के मुख्यालय के अंदर आने से इनकार किया था, उसके पीछे के भाव को आज अनेकों वर्षों बाद mani shankar aiyar जी ने जस का तस किताब और अपने आत्मकथा और उसके बाद अपने प्रेस वार्ता में प्रेजेंट किया है, उसे रखा है। आश्चर्य लगता है कि ये वही mani shankar aiyar है जो परिवारवाद में इतने अंधे हैं कि जब राहुल गांधी जी की ताजपोशी हो रही थी और मीडिया बंधु आप सबने जाके उनसे पूछा था कि ये तो परिवारवाद है, इलेक्शन नहीं होगा क्या, तो उन्होंने कहा था अरे जब शाहजहां के बाद औरंगजेब बन गया था तो कौन सा इलेक्शन हुआ था, औरंगजेब तो आराम से बन गए थे, तो अब राहुल गांधी बन गए तो कौन सी बड़ी बात है। तो परिवारवाद के इतने बड़े भक्त हैं, स्वाभाविक रूप से आज narasimha rao जी के लिए इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग कर रहे हैं। पक्षपात, हिंदुओं के खिलाफ पक्षपात, यह ना केवल कांग्रेस अपितु ये जो घमंडिया अलायंस है इसका एक बेसलाइन है। और चुनाव से पहले ठीक इस पक्षपात को mani shankar aiyar जी को एक फ्रिंज के रूप में प्रस्तुत करके इस विषय को रखने का प्रयास किया गया है। वो फ्रिंज नहीं है, मैं बार बार याद दिला रहा हूं। और ये किताब का भी आना ये महज एक कोइंसिडेंस नहीं है। बहुत सोच समझ करके अलायंस के विचारधाराओं को थीसिस के रूप में प्रस्तुत किया है mani shankar aiyar जी ने। और इस किताब में वो लिखते हैं, भव्य राम मंदिर का निर्माण चल रहा है, देश की जनता शांतिप्रिय तरीके से इस विषय को उन्होंने ग्रहण किया। माननीय प्रधानमंत्री, यशस्वी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने उद्घाटन किया, शिलान्यास किया, एक इतिहास रचने जा रहा है। और उस समय यह कहना कि मैं तो बाबरी मस्जिद का पक्षधर हूं, ये मैं तो बाबरी मस्जिद का पक्षधर हूं, ये मैं मैं नहीं है, ये घमंडिया अलायंस है, ये कांग्रेस पार्टी की मूल विचारधारा है। This is the ideology of the Ghamandiya Alliance. This is the basic ideology of the Congress party which has been presented through Mani Shankar Aiyar today. आप सोचिए, ये वही mani shankar aiyar है जिन्होंने दो हज़ार उन्नीस के चुनाव से पहले राम मंदिर का विषय जब कोर्ट में चल रहा था तब उन्होंने कहा था कि अयोध्या के महल में तो दस हजार कमरे थे, क्या भारतीय जनता पार्टी या हिंदू ये प्रूव कर सकते हैं कि किस कमरे में भगवान राम का जन्म हुआ था? इस प्रकार के घृणित शब्दों का प्रयोग करने वाले व्यक्ति ने आज फिर से हिंदुओं के भावनाओं के ऊपर पक्षपाती रूप से कुठाराघात करने का काम किया है। इसलिए ये परिवारवाद और पक्षपात। और जो तीसरा पी है pakistan, उसके बिना तो ये mani shankar aiyar जी या कांग्रेस पार्टी जी ही नहीं सकती है। अगर का pakistan परेशान हो, pakistan के ऊपर आफत आ जाए, pakistan के ऊपर सर्जिकल स्ट्राइक हो जाए, एयर स्ट्राइक हो जाए, बाण लगता वहां है, छटपटाहट होती यहां है। मुझे बड़ा आश्चर्य हुआ, कल का दिन कितना बड़ा दिन था। आप सोच के देखिए, हिंदुस्तान ने पूरे विश्व में एक कीर्तिमान स्थापित किया, चंद्रयान साउथ पोल में लैंड कर रहा है। ठीक उसी समय एक प्रेस वार्ता आता है mani shankar aiyar का और वो कहते हैं, कोट अनकोट, भारत कभी विश्वगुरु नहीं बन सकता क्योंकि भारत pakistan को नजरअंदाज कर रहा है। अगर भारत अपने पश्चिम के नेबर के साथ शांति स्थापित नहीं कर सकता, अगर भारत pakistan से बातचीत नहीं कर सकता, तो भारत कभी विश्व को रास्ता नहीं दिखा सकता, भारत कभी विश्व के राह को आगे से लीड नहीं कर सकता है। mani shankar aiyar जी, राहुल गांधी जी, सोनिया जी, कान खोल के सुन लीजिए, चाहे आप कितना भी भारत के लिए बद्दुआ दे दे, India has already proved its mettle. Bharatvarsh ने अपने हजारों वर्ष की तपस्या के कारण, भारतीयों के परिश्रम के कारण आज हिंदुस्तान ने, भारतवर्ष ने एक नए कीर्तिमान को स्थापित किया है। इसलिए आपका यह कहना कि भारतवर्ष कभी नंबर एक नहीं बन सकता है, यह गलत है। Pakistan, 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 surgical strike के विषय में लिखा है कि मोदी जी सर्जिकल स्ट्राइक तो कर सकते हैं मगर पाकिस्तान से बातचीत नहीं कर सकते हैं। इससे पहले जब हमारे प्रधानमंत्री थे हम बातचीत कर रहे थे। बड़े स्पष्ट रूप से भारत ने कहा है, नरेंद्र मोदी जी की सरकार ने स्पष्ट रूप से कहा है, talks and terror can never move together. आतंकवाद और बातचीत कभी साथ साथ नहीं चल सकती है। इसलिए सोनिया जी, राहुल जी, खड़गे जी और आपके प्रवक्ता mani shankar aiyar जी, इस बात को स्पष्ट रूप से सुन लीजिए, zero tolerance for terrorism. Narendra Modi ji ने स्पष्ट रूप से कहा है, आतंकवाद को सहेंगे नहीं, आंख मिला के बात करेंगे, झुका के नहीं। आप लोगों ने आंख झुका करके देश को झुकाने का काम किया था, आंख मिला करके नरेंद्र मोदी जी बात कर रहे हैं, जस को तस जवाब दिया जा रहा है। इसलिए जिस प्रकार की वार्ता आपकी पाकिस्तान को लेकर आ रही है, यह निंदाजनक है। मैं इतना ही कहूंगा, यह आत्मकथा केवल mani shankar aiyar की नहीं है, यह थीसिस घमंडिया अलायंस की और ये गांधी परिवार के विचार है। बहुत बहुत धन्यवाद। कोई प्रश्न हो तो अवश्य पूछें।
Sambit, Sambit, by Mani Shankar Aiyar yesterday while he was speaking and interacting, he also stated uh, basically that uh, P V Narasimha Rao was the first P A Prime Minister from the B J P.
Yes Mohit.
It was not Atal Bihari Vajpayee. He says that when, when uh, Mani Shankar Aiyar had conversation with P V Narasimha Rao, and P V Narasimha Rao said that India is a Hindu country, Mani Shankar Aiyar said this is what the B J P says.